मैं TRADING मे लाखों रुपये डुबाया स्टार्टिंग में, लेकिन जब मैं TRADING छोड़ने वाला था लास्ट में मुझे पता चला कि TRADING मे पैसा तो Simple Setup से बनता है। स्टार्टिंग मुझे इतना जानकारी नहीं था, लोग बोलते थे इंडिकेटर सीख लो तो पैसा बनता है, तो मैं हर वो इंडिकेटर था जो इम्पोर्टेंट था सब सीख लिया। R S I, E M A, pivot point, M A C D, कई सारे इंडिकेटर, लेकिन फिर ही मेरा लॉस होता था। फिर लोग बोला क्या टेक्निकल एनालिसिस सीख लो, तो हर टेक्निकल एनालिसिस बेसिक से एडवांस लेवल तक मैं सीख लिया, लेकिन फिर भी स्टार्टिंग में लॉस होता था, जैसे आप सभी के साथ अभी होता था। फिर लोग बोला कि यार साइकोलॉजी से पैसा बनता है, तो वो भी मैं सीखा, फिर भी मुझे स्टार्टिंग में लॉस होता है। फिर बोला रिस्क मैनेजमेंट मैंने भी हर वो चीज़ मैं सीख लिया था, लेकिन फिर भी मुझे लास्ट में लॉस ही होता था। स्टार्टिंग में बोला कि इंडिकेटर से सीखो, तो मैं इंडिकेटर पूरा चार्ट पे भर देता था, प्राइस, प्राइस देखता ही नहीं था, सिर्फ इंडिकेटर के बेस पे मैं ट्रेड करता था, जिसके कारण मुझे बहुत ही लॉस हुआ। मतलब हर वो चीज़ मैं ट्राई कर लिया, लेकिन लास्ट में मुझे आप लगा कि यार मेरे बस के बात नहीं है, मैं नहीं बन पाऊँगा ट्रेडर। सब वो देखते थे, फिर लास्ट में सोचा यार जो बड़े बड़े ट्रेडर है लाखों करोड़ रुपये कमा रहा है, वो कैसे कमा रहा है। तो मैं सबका चार्ट देखने, जब वो ट्रेड करता था तो सबको चार्ट में देखता था कि वो लोग ऐसे कभी कभी वो लैब आते थे, तब मैं सबका वीडियो मैं देखता था कि और ऐसे क्या करते जिसकी वजह से उनको प्रॉफिट होता है, मेरा लॉस होता है। फिर मैं जब उसका मैं लैब चार्ट कभी कभी देखता था तो वो लोग चार्ट को बहुत सिंपल रखता था, लेकिन जो बिगनर होता है जैसे न्यू ट्रेडर होता है वो चार्ट को भर के रखता था इंडिकेटर से। देखो इंडिकेटर से कभी प्रॉफिट नहीं होता है, ये हमेशा याद रखना। हम ये हाँ इंडिकेटर के बारे में हम सही से समझ लिया तो ठीक है, हम ख़राब नहीं बोलते। इंडिकेटर का मतलब इंडिकेट होता है, खाली इंडिकेटर पर डिपेंड होकर आप ट्रेड लोगे तो फिर आप ट्रेडर कभी नहीं बन पाओगे, यह याद रखना। हाँ कुछ और भी आपके साथ रहेगा, कुछ और भी ऐड करोगे तो फिर प्रॉफिट बन सकता है, या सही से समझ लोगे तो फिर आपको प्रॉफिट हो सकता है। मैं हर वो चीज़ सीख लिया था, बेसिक से लेके एडवांस तक हर वो चीज़ टेक्निकल के बारे में सीख लिया। फिर लास्ट में लोग बोला कि यार आप कैंडलिस्ट सीख लो, ये भी सीखा, सब कुछ सीख लिया, hammer, doji, bullish engulfing, bearish engulfing, जितना भी होता है जो इम्पोर्टेंट होता है कैंडल, हर रोज़ सीख लिया। फिर भी लास्ट में मेरा लॉस ही होता था। फिर सोचा यार करूँ तो करूँ क्या। जब मैं TRADING छोड़ने वाला था तो मैं जो प्रो प्रो ट्रेडर था वो ट्रेड लेता था, तो मैं उसका एनालिसिस वीडियो देखना शुरू कर दिया। इसके बाद मैं क्या किया, फिर अगेन मैं खुद से वो लोग चार्ट को सिंपल रखता था, कि कुछ ज़्यादा इंडिकेटर यूज नहीं करता, ना के बराबर, वो लोग only for price action base पे ट्रेडिंग करता था। तो ऐसे मैं भी स्टार्टिंग कर दिया। मैं भी स्टार्टिंग में धीरे धीरे कुछ नहीं, सिर्फ दो चीज़ आज मैं आपको अपना सीक्रेट बताऊंगा जिससे आपको आने वाले समय में आप एक अच्छे ट्रेडर बन जाओगे। अभी फ़िलहाल लॉस होता होगा मैं मानता हूँ, जो मैं सीखा हूँ फिर मुझे बाद में मुझे पता चला यार ट्रेडिंग में पैसा तो लोग बोलते कि ये कर लो ये कर लो, अरे ज़्यादा सीखने का ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, मैं सच बता रहा हूँ। आपको जितना ही आता उसमें ही मास्टर बन जाओ, ट्रेडिंग में पैसा बनता है। आप जितना भी आप ज़्यादा कुछ सीख भी लोगे ना तो आप हैमरेज हो जाओगे, माइंड काम नहीं करेगा, कभी ये कर लेते कभी वो कर लेते, कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे आप रियल लाइफ में होता है ना कि यार ये बिजनेस कर लेते, ये जॉब कर लेते, ये जीरो, इसमें आपका टाइम बर्बाद हो जाता है और लास्ट में मिलता है घंटा। उसी प्रकार ट्रेडिंग में है कि आप कभी सोचो कि इस स्ट्रेटजी को फॉलो कर लेते, कभी ये स्ट्रेटजी को फॉलो करते, कभी ये कर लेते हैं, बार बार चेंज करते रहोगे ना तब मिलेगा घंटा, कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन किसी एक ही चीज़ में कम ही सीखो लेकिन इसमें मास्टर बन जाओ, पैसा बनेगा ट्रेडिंग में, बहुत बनता है। तो वही मुझे लास्ट में मुझे पता चला यार ट्रेडिंग में पैसा तो Simple Setup से बनता है। और Simple Setup क्या है वो मैं आप आज को बता आज आपको बताने वाला हूँ। तो मैं ज़्यादा ज़्यादा चीज़ यूज नहीं करता हूँ ट्रेडिंग में, सच बताऊँ तो। मैं बहुत इंडिकेटर के बारे में पढ़ा, बहुत कुछ सीखा टेक्निकल के बारे में, ऑलमोस्ट सब कुछ सीख चुका हूँ और सीख रहा हूँ। मार्केट हर रोज़ सिखाएगा, लेकिन मुझे इतना लगभग दो अढ़ाई तीन साल का एक्सपीरियंस है कि मार्केट में पैसा सिर्फ Simple Setup और स्टेज, सिंपल ही सेटअप से बनता है, सिंपल ही सेटअप से। वो सेटअप क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। हो सकता है ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा और लेकिन ये वीडियो लास्ट तक देखोगे तो आपका लाइफ बदल सकता है, आप ट्रेडिंग में अच्छा पैसा कमा सकते हो। देखो मैं स्टार्टिंग में जब मैं खुद का देखा, जब बहुत लॉस हुआ, बहुत इंडिकेटर यूज़ किया, कुछ नहीं मिला, तो मैं सिंपल दो चार पांच चीज़ का फॉलो किया। नंबर वन, सपोर्ट रेजिस्टेंस में मैं मास्टर हुआ। पहले मैं दूसरे को वीडियो देखा कि वो कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं, दूसरे के एनालिसिस वीडियो देखता था कि वो कैसे लेवल निकाल के देते हैं, वो मैं देखता था। इसके बाद मैं खुद से ड्रॉ करना सीखा। इसके बाद वो सीख और इसके बाद मैं सीखने लगा खुद से, तो खुद से सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करके उस बेस पर ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। इसके बाद भी मुझे कुछ खास, मैं तो अच्छा ठीक ठाक प्रॉफिट आता था, लेकिन फिर भी इतना कुछ खास इससे रिजल्ट नहीं आता था। होता क्या था सपोर्ट रेजिस्टेंस से, मैं फेक ब्रेकआउट से बार बार ट्रैप हो जाता था। फेक ब्रेकआउट से बार बार ट्रैप होता जैसे जैसे ये सपोर्ट रेजिस्टेंस है तो मैं सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता था, तो कभी कभी यहाँ से मार्केट रिवर्स हो जाता था, आप देखते होंगे। कभी कभी मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाता था, कभी कभी यहाँ से मार्केट रिवर्स हो जाता। तो मैं बार बार फेक ब्रेकआउट से मैं परेशान था, बार बार लॉस हो जाता था। फिर मैं लास्ट में अगेन दूसरा बार मैं फिर सोचा, पता चला कि डिमांड एंड सप्लाई जोन के बारे में कुछ होता है, तो वही सपोर्ट रेजिस्टेंस का पार्टी है। तो मैं डिमांड एंड सप्लाई जोन सीखा। डिमांड एंड सप्लाई जोन क्या होता है उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो ये सीखा डिमांड एंड सप्लाई जोन। इससे तो ठीक, इससे ये फ़ायदा हुआ कि मेरा फेक ब्रेकआउट था, फेक ब्रेकआउट से हम ट्रैप नहीं होते थे। आप फेक ब्रेकआउट वाला मेरा मतलब लाइफ से ख़त्म हो गया था ऑलमोस्ट। सम टाइम तो ऑलमोस्ट सबका ही होता है, लेकिन फेक ब्रेकआउट से मैं बचता जा रहा था। फिर भी लॉस होता था, फिर भी कभी-कभी लॉस होता था, लेकिन ये दो चीज़ सीखा तो जितना पहले लॉस होता था उतना लॉस नहीं होता था। उसके बाद मैं फिर क्या रिस्क मैनेजमेंट सीखा। रिस्क मैनेजमेंट ये सीखा कि भाई मैं trade लेने से मुझे पता, trade लेने से मुझे पहले पता है कि मुझे क्या करना है नहीं करना है। तो जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक लोट से trade, TRADING करता था स्टार्टिंग में, तो मुझे पता था कि यार एक लोट से मैं स्टार्टिंग में trade करता था, तो मैं आपको यहाँ पे लिख भी देता हूँ जिससे आपको याद रहेगा कि, कि मुझे पता रहा था कि इस trade में मुझे आज 500 से ज़्यादा लॉस नहीं करूँगा, 500 लॉस, 500 लॉस से ज़्यादा मैं नहीं करूँगा, ये मैं ठान लिया था। तो ये मैं फॉलो करता था। मैं अगेन यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले मैं Simple Setup का फॉलो किया कि यार TRADING में पैसा इतना तो पता चलेगा कि TRADING में पैसा Simple Setup से बनता है। तो सबसे पहले मैं सब छोड़ के मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस में मास्टर बन गया। उसको पहले मैं क्या किया, दूसरों का वीडियो ले लेवल निकाल के देता था, वो मैं देखा कि दूसरे लोग लेवल कैसे निकाल के देते हैं, कैसे वो उस बेस पर trade करते हैं। तो मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस में थोड़ा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में मास्टर बन गया कि कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस देखा था। तो मैं बराबर दूसरों का लेवल निकालना वीडियो देखता था, जब भी मैं मॉर्निंग रात में देख लेता, कोई लेवल देता था कि यहाँ पर बाई करना है, यहाँ पर सेल करना है, तो वो मैं वीडियो देखता था, ठीक है। इसके बाद मैं खुद से निकालना सीख गया और खुद से लेवल निकाल के trade करना सीखना स्टार्ट कर दिया। तो ये सपोर्ट रेजिस्टेंस से पहले जो लॉस होता था तो वो मेरा लॉस कम होने लगा। लेकिन एक प्रॉब्लम था, ये प्रॉब्लम क्या था कि मैं ट्रैप होता था। क्या फेक ब्रेकआउट से। फिर इसके लिए मैं अगेन जब मुझे पता चला कि डिमांड एंड सप्लाई जोन कुछ होता है, तो दूसरा चीज़ मैं डिमांड एंड सप्लाई जोन सीखा। बस सिंपल चीज़ मैं देखा डिमांड एंड सप्लाई जोन। इससे मेरा क्या फ़ायदा हुआ कि मैं फेक ब्रेकआउट से बचने लगा, ट्रैप नहीं होता था। तो ये इससे मैं सीखा। इसके बाद इससे पहले से बेटर होने लगा। प्रॉफिट तो होता था लेकिन लंबा प्रॉफिट मैं नहीं ले पाता था। इसके बाद फिर मैं सोचा कि यार इससे तो होगा नहीं कुछ, कुछ और भी देखते हैं। तब मैं रिस्क मैनेजमेंट को अपने लाइफ में फॉलो किया। पहले फॉलो नहीं करता था कि यार ट्रेड ले लेता था, जो प्रॉफिट होता था प्रॉफिट होता था, लॉस होता था लॉस होता, इतना कुछ मैं नहीं जानता था। लेकिन जब मैं रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना लगा, रिस्क मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है, कोई ट्रेड आप लेते हो इसमें आपको पहले पता रहे कि इस ट्रेड में मेरा कितना रिस्क हो सकता है और कितना प्रॉफिट हो सकता है। जैसे मैं स्टार्टिंग में वन लॉट से ट्रेडिंग करता था बैंक निफ्टी में, निफ्टी में भी, तो मैं पहले ठान लिया था कि इस ट्रेड में मुझे 500 से ज़्यादा लॉस करना नहीं है किसी भी हालत में, और कमाना तो हज़ार रुपये कमाना है या साढ़े सात सौ रुपये कमाना है, या वन इस टू टू चाहिए तो या ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे तो साढ़े सात सौ रुपये कमाना है, लेकिन लॉस से ज़्यादा कमाना है। मतलब पाँच सौ रुपये लॉस करेंगे तो साढ़े सात सौ कमाएंगे, नहीं तो एक हज़ार कमाना है। ये मैं दो टारगेट लेके चलता था। ये नहीं कि लॉस बड़ा कर लेता था प्रॉफिट कम। स्टार्टिंग में मैं भी करता था कि यार लॉस में मैं बैठे रहता था, प्रॉफिट में मैं तुरंत एग्जिट हो जाता था। लेकिन वो करना मैं बंद कर दिया। मुझे पता चल गया कि भाई ऐसे चलेगा तो फिर कुछ नहीं होने वाला है। इसलिए मैं पहले ठान लिया कि मेरा लॉस कितना हो सकता है, वो मैं ठान लिया कि इतना ले लॉस आज रहेगा, उससे ज़्यादा लॉस नहीं करूँगा। उसके बाद मैं प्रॉफिट में रहता था। फिर ये एक प्रॉब्लम था कि मैं कमा तो लेता था लेकिन मैं फिर भी लॉस करता था। क्या? ग्रीड की वजह से, लालच। ये सबसे बड़ा लाइफ में सबसे बड़ा ख़तरनाक चीज़ हो ग्रीड, कि थोड़ा और कमा लेते हैं। तो मैं ग्रीड को अपने लाइफ से ख़त्म किया कि लालच ज़्यादा बुरी बला है। लालच किसी भी चीज़ में आप ज़्यादा लालच करोगे तो आपका क्या हा, क्या हाल होगा आप भी जानते हो कि जो भी मिलता वो भी चला जाता है। लालच ज़्यादा करोगे, जितना मिल रहा है उसमें खुश रहो और धीरे धीरे कमाने के बारे में सोचो। एक ही दिन एक ही दिन में आप चाहोगे करोड़पति बन जाओ, पॉसिबल नहीं है। इसके लिए आपको स्टार्टिंग से मेहनत करना पड़ेगा। तो जो लालच है ना, लालच को मैं अपने लाइफ से ख़त्म किया। और लालच को जब ख़त्म कर ली, इससे मेरा क्या फ़ायदा हुआ मैं ये आपको बताना चाहूँगा। इससे ये फ़ायदा हुआ कि ओवर ट्रेडिंग मैं ज़्यादा करता नहीं था। ओवर ट्रेडिंग की वजह से अक्सर लोग अभी ओवर ट्रेडिंग के शिकार होते हैं, रिवेंज ट्रेडिंग का शिकार होते हैं। तो मैं समझ लिया कि आज मुझे लालच नहीं करता था कि मैं ठान लिया कि आज भाई फर्स्ट रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो किया, इसके बाद ग्रीड ज़्यादा लालच नहीं किया, वन इस टू मिल गया, हैप्पी रहता था, खुश रहता था, रिग्रेट नहीं करता था। बहुत ऐसे लोग क्या करते हैं, सबसे बड़ा एक और कारण था रिग्रेट।
रिग्रेट का मतलब क्या है कि आप कोई ट्रेड मान लीजिए 200 पे लिए, ठीक है, वो मैं नहीं लिखूंगा, और आप 250 पर आप एग्जिट हो गया बैंक निफ्टी में, और वो चला गया 400 500, तो आपको बाद में रिग्रेट होता है, टेंशन होता है कि यार काश मैं रहता तो आज मेरा 5000 नहीं 50,000 का प्रॉफिट होता। और जो भी प्रॉफिट रहता उससे आप खुश नहीं रहते। फिर ये रिग्रेट और ग्रीड लालच की वजह से ऐसा होता है। तो ऐसा नहीं कि अगर आप निकल गए ना मार्केट से, जो भी प्रॉफिट हुआ और जो भी लॉस हुआ आप निकल गए तो आपको रिग्रेट नहीं करना है। बहुत ऐसे लोग क्या होता है, एक बार ये एक चीज़ ये भी देखते हैं, प्रॉफिट में भी रिग्रेट होते हैं और लॉस में भी रिग्रेट होता है। प्रॉफिट में क्या होता है कि जैसे 200 पर शेयर लिया, पचास दो सौ पर बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं, 200 पे लिया, 250 पर सेल किया और लास्ट में 400-500 चले जाते तो बहुत रिग्रेट होता है कि यार काश मैं रहता तो आज 10 नहीं 50 नहीं 1 लाख रुपया कमाता। इसका अपोजिट क्या होता है, लॉस में भी उसका 500 रुपया लॉस फिक्स कर लिया है, ठीक है। इसके बाद मान लीजिए मार्केट नीचे आके एस एल हिट कर दिया 500 का, फिर यहाँ से ऊपर चला गया, तो उसको रिग्रेट होता है कि यार काश मैं स्टॉप लॉस नहीं लगाता तो मेरा लॉस नहीं होता और मुझे लास्ट में प्रॉफिट होता। तो ये नहीं करना मेरा भाई, क्या पता आज आपको काश तो बच गया, लेकिन कभी-कभी क्या होता है 500 आपको लॉस कट करके 2000 3000 भी लॉस दिखा देता है। तो आप अगर आपका लॉस हो गया है, इसके बाद मार्केट अगेन ऊपर जा रहा है तो आपको रिग्रेट नहीं करना है, टेंशन ये नहीं लेना है कि काश मैं रहता तो और भी मेरा लॉस से प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाता। ऐसा आपको कभी भी लाइफ में नहीं करना है, ये याद रखना। Simple Setup फॉलो करो, मैं आपको बताऊंगा मैं कैसे कैसे सेटअप फॉलो किया। इसके बाद मैं ये रिग्रेट वाला सिस्टम ख़त्म कर दिया भाई, जो होगा रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो किया, ग्रीड किया। इसके बाद मैं फिक्स कर लिया कि मुझे दो या दो से तीन ट्रेड करना है। जैसे इसका फोर्थ में मैं किया, मैं सिंपल चीज़ का फॉलो किया यार, मैं ज़्यादा चीज़ फॉलो नहीं किया। जैसे मैं टेक्निकल में बोलते हैं, मैं आपको बताऊंगा सब टेक्निकल में यही मैं resistance support line, demand and supply zone. इसके बाद मैं एक चीज़ और सब इसमें बताऊंगा, मैं फोर्थ में ट्रेंड लाइन सीखना ज़रूर सीखा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Resistance support line, trend line में मैं मास्टर बना कि ट्रेंड लाइन में कैसे ट्रेंड लाइन को सही से यूज कैसे सीख सकते हैं। आप देखते होंगे मार्केट साइड वे में आपको तो हॉरिजॉन्टल लाइन से पता चल जाता है कि मार्केट ये रहा रेजिस्टेंस यहाँ सपोर्ट है, लेकिन मार्केट जो अप ट्रेंड में रहता है या डाउन, जैसे मार्केट एग्जांपल के साथ मैं बता रहा हूँ, जैसे मार्केट मान लीजिए अप ट्रेंड रहा, यहाँ से मार्केट, यहाँ से देखिए मार्केट डाउन ट्रेंड है, तो कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे कौन सा रेजिस्टेंस है, कहाँ कौन सा सपोर्ट है। जैसे मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड जा रहा है तो कैसे पता चलेगा कि ये कहाँ रेजिस्टेंस है कहाँ सपोर्ट है। तो इसके लिए मैं ट्रेंड लाइन में मास्टर बना, ट्रेंड लाइन में सीखना सीखा, जिससे ये सीखा, इससे ये पता चल चला मुझे बाद में कि यार कि ऐसे, एक मिनट, हम्म। तो फिर मुझे बाद में चला गया ट्रेन लाइन से, कैसे मैं ट्रेन लाइन से भी आप रजिस्टेंस सपोर्ट लाइन निकाल सकते हैं, जिससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आप अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड में भी प्रॉफिट कर सकते हो। ठीक है तो मैं ट्रेन लाइन के बारे में सीखा, ट्रेन लाइन से मैं मास्टर बना कि ट्रेन लाइन में कैसे प्रॉफिट और लॉस होते हैं। एक एग्जांपल के साथ अब ये दिखा लीजिए, आज ही के मार्केट में देखो, यहाँ पर मैं ट्रेन लाइन एक ड्रॉ किया था, यहाँ पर ड्रॉ किया था। अब मैं ट्रेन लाइन पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो वो आप ज़रूर देख रहे हैं कि यहाँ पे मैं दो बार कम ट्रेन लाइन में दो बार टच होना चाहिए, और तीसरा बार में आप तीसरा बार में आप कॉल ले सकते हैं। फोर्थ, इसका जब भी ट्रेन लाइन को ब्रेक करता है तो एक बड़ा सा मोमेंटम देता है नीचे की तरफ। तो फिर मैं नीचे की तरफ ट्रेन लाइन के बारे में सीखा, तो इससे मुझे पता चले कहाँ रेजिस्टेंस है कहाँ सपोर्ट है, ब्रेक करता था प्रॉफिट होता था। मैं यहाँ पे एंट्री लिया था और मैं यहाँ पे एग्जिट हुआ था, ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ था। तो मैं ट्रेन लाइन के बारे में सीखा, उसमें मास्टर बना। फिर इसके बाद मैं मनी मैनेजमेंट के बारे में सीखा कि मनी मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट क्या होता है, और इसके अलावा मैं कुछ ज़्यादा नहीं सीखा। लास्ट में ये है कि मैं मनी मैनेजमेंट के बारे में सीखा कि मनी मैनेजमेंट कैसे करते हैं। ये पाँच चीज़ छः चीज़ आप लिख लो अपने लाइफ में, कॉपी में लिख के अपना दीवार पर चिपका लो। मैं दावे के साथ बोलता हूँ प्रॉफिट होगा। बस इसमें कुछ कुछ ऐड करने के लिए मैं बोलूँगा और उसमें मास्टर आपको बनना है, ठीक है। तो ये मनी मैनेजमेंट में मैं सीख लिया कि भाई मनी मैनेजमेंट के मतलब क्या होता है। मैं इसी वीडियो में थोड़ा कुछ ज़्यादा नहीं है कि आपके पास मान लीजिए एक लाख रुपया है, तो एक लाख है तो एक लाख से कभी भी trade नहीं करना, इसको टेन भाग करके trade करना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक लाख है तो उससे दस हज़ार से TRADING करना है। तो ये मनी मैनेजमेंट से मैं सीखा। रिस्क मैनेजमेंट से ये सीखा किसी trade में मुझे कितना रिस्क लेना है। इसके बाद लास्ट टॉपिक ये था कि मैं ओवर TRADING नहीं करता था, ओवर TRADING मैं गलती से भी नहीं करता। मैं फिक्स कर लिया कि मुझे आज एक या दो trade करना है, हाईएस्ट तीन trade करना है। अगर मुझे फर्स्ट trade में प्रॉफिट हो गया दो हज़ार का, ठीक है, दो हज़ार का मुझे प्रॉफिट हो गया है, तो मैं कोशिश करूँगा trade ना करूँ। अगर मैं करूँगा भी तो दो हज़ार प्रॉफिट हो गया तो इसमें मैं सिर्फ दो या तीन सौ का रिस्क लूँगा। अगर अगेन मैं TRADING करूँ तो दो या तीन सौ का मैं trade करूँगा, रिस्क लूँगा, इससे ज़्यादा नहीं। अगर दो या तीन सौ रुपया प्रॉफिट, उससे ज़्यादा प्रॉफिट हुआ तो ठीक है, लेकिन लॉस हो गया तो मैं सत्रह सौ रुपया घर ले जाना पसंद करूँगा, दोबारा trade गलती से नहीं करूँगा। अगर मुझे फर्स्ट trade में लॉस हो गया तो मैं दोबारा एक और trade लेना कोशिश करूँगा, लेकिन लॉस मुझे पता रहेगा। लेकिन दूसरा trade में भी मेरा लॉस हो गया, मैं तो तीसरा trade गलती से भी नहीं लूँगा, मुझे पता है फिर लॉस होने वाला है। इसलिए मैं दो या तीन trade हाईएस्ट, मैं ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि फर्स्ट trade में मेरा प्रॉफिट हो जाए। अगर न्यू ट्रेडर हो तो दूसरा trade आप गलती से नहीं करो। मैं ये हमेशा बोलूँगा कि अगर आपको फर्स्ट trade में प्रॉफिट हो गया तो दूसरा trade आप गलती से ना करें, लेकिन अगर आप करना चाहते हैं तो भाई आपके हाथ में है, ठीक है। ये मैं अपने लाइफ में फॉलो किया, ओवर TRADING कभी नहीं किया।
ये सब अपने लाइफ में फॉलो किया, तब से मेरा ठीक ठाक प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया। कि नंबर वन में सपोर्ट रेजिस्टेंस में मास्टर बना, डिमांड एंड सप्लाई जोन में मास्टर बना, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो किया, ग्रीड को फॉलो, ग्रीड को अपने लाइफ से ख़त्म किया, ट्रेंड लाइन को फॉलो किया, मनी मैनेजमेंट को फॉलो किया। इसके बाद में एक चीज़ और मैं जो इम्पोर्टेंट है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी। ट्रेडिंग साइकोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ट्रेडिंग साइकोलॉजी पे क्या है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी और डिसिप्लिन कोई ट्रेडिंग साइकोलॉजी है, तो सेम इसी में आ गया है जैसे मैं आपको फॉलो किया उसी को आप देखिए। आप ट्रेडिंग साइकोलॉजी के मतलब क्या होता है कि अगर आप डिसिप्लिन से काम करते हैं तो आपको ऑलरेडी trading trading psychology में आप सही रहोगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपको पता रहता है कि कहाँ trade लेना है, कहाँ trade नहीं लेना है और कहाँ एंट्री लेना है, कहाँ एग्जिट लेना है। इसके बाद मैं अगेन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैं भूल गया था, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं यूज करता हूँ अभी भी, कैंडलस्टिक। वो मैं आपको बताया नहीं, कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न ये मैं अपना लाइफ में यूज करता हूँ। ये बहुत ही मैं आम रोल है मेरे ट्रेडिंग लाइफ के लिए। कैंडलस्टिक, जैसे कैंडल के बारे में आप जानते ही हों, तो कैंडलस्टिक के बारे में जैसे बहुत ऐसे पुलिस कैंडल में बात हेमर, डोजी हेमर हो गया, इन्वर्टर हेमर हो गया, जैसे डोडिंग हुआ, बुलिश इंगल्फिंग हो, बहुत ऐसे कैंडलिस्ट की कैंडलस्टिक में मैं थोड़ा सीखा, मास्टर बना उसमें। इसके बाद चार्ट पैटर्न में मैं मास्टर बना, ये सात आठ चीज़ में मास्टर बना, तब से मेरा प्रॉफिट होना शुरू हो गया। चार्ट पैटर्न मैं सीखा, ये ही चीज़ मैं सीखा और उसको फॉलो किया अपने लाइफ में, तब से मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। इतना हो रहा है कि मैं हैप्पी अपने लाइफ में कि मैं स्टार्टिंग में सब कुछ छोड़ छाड़ के रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन सीख गया, उसमें मैं trade करता तो उससे मुझे प्रॉफिट हो रहा था, लेकिन फेक ब्रेकआउट से मैं ट्रैप होता था। तो मैं डिमांड एंड सप्लाई जोन सीखा, उसमें मास्टर बना। इसके बाद मैं रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो की कि किसी trade मुझे कितना रिस्क लेना है, कितना प्रॉफिट करना है। ग्रीड को अपने लाइफ से ख़त्म किया, ज़्यादा लालच करना बुरी बला है। ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना मैं सीखा, मनी मैनेजमेंट को सीखा कि किसी मुझे मेरे पास जितना कैपिटल है पूरा कैपिटल से कभी भी trade नहीं करना है। ट्रेडिंग साइकोलॉजी के सीखा और कैंडलस्टिक को सीखा और चार्ट पैटर्न को, और इस सेटअप को मैं फॉलो करके मैं ट्रेडिंग से अच्छा खासा पैसा कमाता हूँ। जैसे एग्जांपल के साथ अभी मैं ड्रॉ, ये आप स्क्रीनशॉट ले लेना। इसके बाद मैं सिंपल के साथ आपको जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं अपना कुछ सेटअप और रूल्स बता देता हूँ, ठीक है। जैसे मैं क्या करता था, जैसे मैं आपको पता है कि मैं कैसे ट्रेडिंग करता हूँ सिंपल तरीके से, हे। तो मैं क्या फॉलो किया कि आपको पता है कि मैं ट्रेडिंग कैसे करता हूँ। मैं पंद्रह मिनट में, मैं अपने इस लास्ट में अभी बताता हूँ मैं कैसे करता हूँ। ना पंद्रह मिनट का मैं चार्ट देखता हूँ, पहले वन सॉरी पहले वन आवर्स के, पहले वन डे का देखता हूँ, तो वन डे को आपको समझ में अभी स्टार्टिंग में नहीं आ सकता है, तो मैं वन आवर में देखता हूँ कि वन आवर में कहीं ट्रेंड लाइन तो नहीं बन रहा है। इससे मुझे ये पता चलता है कि ट्रेंड लाइन बन रहा है कि बन रहा है, सपोर्ट रेजिस्टेंस बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो जैसे जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर मेरा ट्रेंड लाइन बनता है, तो मैं एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर दिया।
कि तो मैं वन वन आवर में मैं ट्रेन लाइन को ड्रॉ करना पसंद करता हूँ, इससे मुझे सिंपल तरीका से पता चल जाता है। इसके बाद मैं पंद्रह मिनट चार्ट में मैं क्या करता हूँ, रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन ड्रॉ करता हूँ। जैसे यहाँ पर ठीक से नहीं ड्रॉ हुआ तो मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ। तो मैं वन आवर में, ऐसे नहीं कि वन आवर में फाइव मिनट में भी देख ड्रॉ करता हूँ, तीन मिनट में भी ड्रॉ करता हूँ, लेकिन स्टार्टिंग में मैं वन आवर में ड्रॉ करता हूँ, जिससे मुझे सब सही रहता है कि मैं सिंपल कैसे यूज करता हूँ, मैं आपको ये बता देता हूँ। जैसे मैं वन आवर में जैसे ट्रेन लाइन को ड्रॉ करना ड्रॉ कर लेता हूँ कि कहाँ रेजिस्टेंस है, कहाँ सपोर्ट है, क्या है। ऐसे ये ज़रूरी नहीं है, अपना पंद्रह मिनट में भी पाँच मिनट में हर जगह सेम ही वर्क करता है। इसके बाद पंद्रह मिनट में हाई रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन में ड्रॉ करता हूँ, डिमांड एंड सप्लाई जोन, जिसको आप हाँ मैं ऑलरेडी इस पर आपको हर रोज़ वीडियो बनाता हूँ। और कुछ नहीं है, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, कल जैसे आज ट्रेड किया तो मैं कल कैसे ड्रॉ किया था ये मैं आपको दिखा देता हूँ। Simple Setup में बता देता हूँ। तो ये मेरा एक डिमांड जोन हो गया, ये मेरा फर्स्ट रेजिस्टेंस हो गया। अपना Simple Setup मैं आपको बताता हूँ, लास्ट में बता रहा हूँ। ये मेरा हो गया सपोर्ट, ठीक है, ये मेरा सपोर्ट हो गया, ठीक है, ये मेरा फर्स्ट सपोर्ट हो गया, ये मेरा दूसरा सपोर्ट हो गया। यहाँ पे मैं सिंपल तरीका ड्रॉ करता हूँ मेरे भाई, और कुछ ज़्यादा कुछ मैं फॉलो नहीं करता हूँ, ये इतना याद रखो। आ, आपको भी ऐसा ही मेरे हिसाब से करना है अपने लाइफ में, जब आपको TRADING में ग्रो करना है तो। एक मेरा फर्स्ट सपोर्ट ये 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 हो गया और रेजिस्टेंस ये हो गया, जब इसको ब्रेक करेगा तो, तो मेरा हो गया। देखो मेरा ये इसका सेटअप बन गया, और इसको थोड़ा सजा लेता हूँ मैं। तो ये मेरा हो गया क्या सेटअप रेडी, और कुछ नहीं यार। सेटअप में कल का प्लान करने में मुझे पता है आप बिलीव नहीं करोगे, लोग दो से तीन मिनट में मैं अपना कल का प्लानिंग कर लेता हूँ कि मुझे कल कहाँ बाई करना है, कहाँ सेल करना है, क्यों बाई करना है, क्यों सेल करना है। तो मुझे दो मिनट लगता है। आप बिलीव बोलोगे यार दो मिनट कैसे लग सकता है, भाई आपको मार्केट में एक्सपीरियंस हो जाएगा ना तो आप दो तीन मिनट में कर लोगे। इसके बाद मैं निफ्टी में तीन मिनट में ट्रेड करता हूँ, बैंक निफ्टी में पाँच मिनट में ट्रेड करता हूँ। तो देखो मेरा सेटअप रेडी हो गया। मतलब अब कल के लिए तो आज मैं कैसे ट्रेड किया था मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूँ, डाल चुका हूँ। तो अगेन मैं बता दूँ कि देखो मेरा सेटअप रेडी हो गया। यहाँ पर मैं पंद्रह मिनट में किया था, तो मैं आपको पंद्रह मिनट में बता भी देता हूँ कैसे क्या करना था मुझे, कि ये रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन ड्रॉ हो गया। अगर ये रेजिस्टेंस को कंसोल करके यहाँ पर देखिए एग्जांपल के साथ मैं बताता हूँ, जैसे मार्केट यहाँ से गैप अप ये ओपन हुआ तो यहाँ पे इसको कंसोल करके इसको ब्रेक किया तो मैं यहाँ पे कॉल लूँगा। अगर यहाँ से मार्केट नीचे गिरा, यहाँ पर यहाँ पे बीच में ओपन हो गया, यहाँ पे गिरता है, जैसे मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ जिससे आपको समझने में आसानी होगा। जैसे मैं आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ, जैसे समझ में नहीं आएगा।
तो जैसे उसको ब्रेक करेगा तो मैं यहाँ पर ट्रेड लूँगा। चलिए हाँ आप आपको क्लियर दिखता होगा। जैसे यहाँ पे यहाँ पे कंसोल करके इसको ब्रेक करेगा तो मैं कॉल लेना प्रेफर करूँगा। जैसे यहाँ पे मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ तो यहाँ गया, यहाँ से मार्केट नीचे गिरा तो मैं पुट लेना प्रेफर करूँगा। इसको ब्रेक करेगा तो मैं पुट लूँगा। अगर यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा तो मैं कॉल लूँगा। फिर इसको ब्रेक करेगा तो मैं कॉल लूँगा। लेकिन इस सिस्टम के साथ मैं कॉल लूँगा, वो मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूँ, अब वो आप देख लेना। मैं अपना सेटअप दिखा रहा हूँ कि कैसे trade लेना है नहीं लेना है। ऑलरेडी इस पर मैं वीडियो बहुत सारे बना चुका हूँ। तो मैं ऐसे सिंपल चीज़ फॉलो करता हूँ। आप बिलीव नहीं करोगे, इसी से पैसा बनता है मेरे पे, और किसी चीज़ से पैसा नहीं बनता। बस ये बस ये याद रखना। मैं निफ्टी में तीन मिनट कैंडल का फॉलो करता हूँ, बैंक निफ्टी में फाइव मिनट का टाइम फ्रेम फॉलो करता हूँ। यहाँ पे देखो मैं कैसे trade लिया था कल, और कुछ ज़्यादा मैं फॉलो नहीं करता यार, मैं आपको झूठ क्यों बताऊँगा। तो देखो मैं ट्रेंड लाइन क्या बोला, मेरे लाइफ में ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है। तो जब ये मार यहाँ पे यहाँ पे देखो इसको ब्रेक किया इस ट्रेंड लाइन को, तो मैं यहाँ पे इस कैंडल को क्लोज होने के बाद मैं यहाँ पे इस कैंडल को क्लोज होने के बाद मैं trade लिया था। मेरा ये टारगेट बहुत ही ज़बरदस्त मिला मिला। तो यहाँ पे ये सपोर्ट था, इस सपोर्ट के बाद रिस्पेक्ट किया, ऊपर गया, फिर इस सपोर्ट के यहाँ पर ब्रेक किया तो मैं trade लिया, तो मेरा टारगेट ये यहाँ तक अचीव हो गया। बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर हुआ था मेरा। यहाँ पर मेरा फर्स्ट स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो देखो आप ये बोलो कि मेरा TRADING करूँगा तो मेरा कभी लॉस नहीं होगा, वो मेरा भाई लॉस होगा, लेकिन लॉस आपके हाथ में, हमेशा ये याद रखना, लॉस आपके हाथ में है, मार्केट के हाथ में नहीं है। मार्केट आपको कभी नहीं बोलता कि भाई तुम मुझे लॉस दो, कभी नहीं बोलता है। प्रॉफिट मार्केट के हाथ में, लॉस आपके हाथ में है। तो यहाँ पे मैं trade किया, फिर अगेन यहाँ पे मार्केट देखिए, यहाँ पे इस जोन को यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे एक जोन बना दिया था यहाँ पे, तो यहाँ पे एक जोन बन गया था। यहाँ पे आप स्कैल्पिंग TRADING ज़बरदस्त कर सकते हो। जैसे ये हैमर कैंडल, जो मैं कैंडलिस्ट को भी अपना बोला था, मैं कैंडलिस्ट को अपने लाइफ में फॉलो करता हूँ। जैसे ये हैमर कैंडल को ब्रेक किया तो यहाँ पर trade लिया था, हमारा टारगेट ये अचीव हुआ। ये बुलिश मारूबोजू को ब्रेक किया तो हमारा टारगेट ये अचीव होगा। जैसे ये रेजिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेक किया तो मैं आपको क्या बोला था, रेजिस्टेंस को अगर यहाँ पे कंसोल करके बहुत देर तक उसको ब्रेक करता तब trade लेना है। फिर भी यहाँ पर trade लेते तो मुझे ठीक ठाक यहाँ पर प्रॉफिट मिल ही जाता। आ, यहाँ पे जैसे इसको ब्रेक किया तो मैं आपको इसमें बोला हूँ कि अगर डायरेक्ट ब्रेक करता है तो ट्रैप ऐसे नहीं करना है, रिटेस्ट करेगा तब हमको trade लेना है। फिर यहाँ पे यहीं पे देखिए यहाँ पे ब्रेक करता है तो अब मैं क्या बोला था कि रिटेस्ट करने के लिए आएगा तो फिर यहाँ पर आप trade लो तो आपको ठीक ठाक प्रॉफिट होगा। फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है कि चार्ट पैटर्न को मैं बोला था कि चार्ट पैटर्न को भी मैं चूज करता हूँ अपने लाइफ में। तो यहाँ पे देखिए चार्ट पैटर्न बना हुआ है, कौन सा चार्ट पैटर्न बना है तो डब्लू डब्लू पैटर्न बना है यहाँ पे। यहाँ पर देखिए डब्लू पैटर्न बना है।
डब्लू पैटर्न का कैसे यूज करना है आपको ढेर सारा यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगा। मैं इस पर भी मैं, मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ आने वाले समय में। जब भी इसको ब्रेक किया डब्लू पैटर्न को, तो जैसे इसके नीचे मेरा स्टॉप लॉस था फिफ्टी परसेंट मेरा टारगेट यही था, लेकिन ये टारगेट दिया अचीव करके। तो ऐसे मैं TRADING का यूज करता हूँ। बस इसमें मेन इंपॉर्टेंट क्या है मैं आपको अभी बता दूँगा, वीडियो बहुत ही बड़ा हो गया है। इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको रिस्क मैनेजमेंट बहुत ही अच्छे से फॉलो करना है, मनी मैनेजमेंट और पोजीशन साइज, तीन चीज़ हमेशा याद रखना। रिस्क में आपको सेटअप तो मैं बता दिया मैं कैसे यूज करता हूँ, बस यही सब सिंपल जो अभी मैं बताया वही, इसके अलावा मैं कुछ यूज नहीं करता हूँ। लेकिन इसमें मैं क्या क्या इंपॉर्टेंट क्या है ये आपको जानना ज़रूरी है। Risk management, money management, position size और साइकोलॉजी आपको धीरे धीरे trade करोगे तब डिसिप्लिन के साथ आप TRADING करोगे तो आप साइकोलॉजी ऐसे आपका इंप्रूव हो जाएगा। रिस्क मैनेजमेंट आपको अगर आप सही से फॉलो कर लो, मनी मैनेजमेंट और पोजीशन, तीन चीज़ आप फॉलो कर लो अपने लाइफ में, और ओवर TRADING गलती से नहीं करना, तो आपको साइकोलॉजी ऐसे ही इंप्रूव हो जाएगा। सच में बोल रहा हूँ, ऐसे ही इंप्रूव आपका हो जाएगा। रिस्क मैनेजमेंट आपको पता है कि मुझे आज किसी trade में पाँच सौ रुपया का लॉस करना है, हज़ार रुपया कमाना, एग्जाम्पल के साथ बोल रहा हूँ। मनी मैनेजमेंट अगर आपके पास एक लाख कैपिटल तो दस हज़ार से trade करना, उससे ज़्यादा से गलती से ना करना। और इसके बाद पोजीशन साइज आपको स्टार्टिंग में गलती से नहीं बढ़ाना। अभी आपके पास एक करोड़ रुपया हो इससे मतलब नहीं है, स्टार्टिंग में आपको एक ही लॉट से trade करना है। अगर एक लॉट से आप तीन महीना लगातार प्रॉफिट कर रहे हो तो एक लॉट से दो लॉट करो, ऐसे धीरे धीरे एक एक लॉट को बढ़ाओ। अगर प्रॉफिट में हो तो तीन तीन महीने का गैप दो या दो दो महीना का गैप दो अपने अकॉर्डिंग, आप लर्निंग के बेस पे। कभी भी अचानक से पोजीशन साइज मत बढ़ाना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर पोजीशन साइज बढ़ाओगे आपका साइकोलॉजी काम नहीं करेगा, डिसिप्लिन के साथ आप trade नहीं करोगे, आपका लॉस होगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको पोजीशन साइज हमेशा याद रखना कि कभी भी जल्दी बढ़ाना मत। अगर प्रॉफिट में आप लगातार तीन महीना छः महीना हो तो आप धीरे धीरे पोजीशन साइज बढ़ाओ। बस ये चीज़ का मैं फॉलो करो अपने लाइफ में, मैं दावे के साथ बोलता हूँ बहुत ही प्रॉफिट करोगे लाइफ में, आप अच्छे ट्रेडर बन सकते हो। मैं अगेन बोल रहा हूँ, कुछ ज़्यादा सीखना ज़रूरी नहीं है, ऑलरेडी मैं बता दिया, वही सीख लो, उसमें मास्टर बन जाओ, पैसा बनेगा आपको, हमेशा याद रखना। बस इंपॉर्टेंट क्या है, रिस्क मैनेजमेंट। मैं यही क्यों बार बार बोल रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है। Risk management, money management, position size आपको हमेशा दिमाग में सेट करना है कि और trade आज मुझे ये फिक्स कर लो कि आज मुझे एक trade या दो trade करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। फर्स्ट trade में प्रॉफिट हो गया, दूसरा trade गलती से भी नहीं करना है स्टार्टिंग में। जब आपका अमाउंट कैपिटल बहुत ही बड़ा हो जाएगा तब आप trade, अब एक दो trade लेना। स्टार्टिंग में आपको एक trade में प्रॉफिट हो गया या लॉस हो गया तो लैपटॉप बंद कर दो एक ही trade में।
जब आप ट्रेडर अच्छे बन जाओगे तब आप रैंडम आगे दो तीन चार ट्रेड लोगे तो चलेगा, लेकिन स्टार्टिंग में नहीं चलने वाला है। बस ये फॉलो करो, हमेशा प्रॉफिट होगा। मंथ टू मंथ आपका जो पीएनएल है ना ग्रीन में ही रहेगा, ये याद रखना। इस वीडियो से आपको क्या सीख मिला ज़रूर कमेंट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, मुझे सपोर्ट करो यार। कम से कम यूट्यूब इसका चैनल कम से कम सब्सक्राइबर पचास हज़ार कंप्लीट करो यार। आप लोग नहीं करते हुए मैं कोशिश करता हूँ, मैं इतना जो भी है मैं आपको बताना चाहता हूँ, सिखाना चाहता हूँ जो मैं सीखा हूँ। बस आप लोग थोड़ा सपोर्ट करो यार। आप लोग करोगे बहुत जल्दी ग्रो होएंगे, साथ मिल के आगे बढ़ेंगे, सबसे मिलना भी है, बहुत कुछ करना है आगे, बहुत ही बड़ा प्लान किया है लाइफ में। बस आप लोग अभी सपोर्ट करो यार, कम से कम पचास हज़ार सब्सक्राइबर जल्दी कंप्लीट करवाओ, ये मेरा सपना है, ड्रीम है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा जो लाइक एंड कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट में, बाय, टेक केयर दोस्तों। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया।